Hello to everyone, I welcome you all on abhipedia Defence YouTube channel. और आज के इस वीडियो के अंदर मैं बात करूंगा अपना जो अल्टीमेट टारगेट है that is 14 नवंबर, जब हमारा सीडीएस का exam होने वाला है। मुझे पता है कि आप सभी लोग जो हो बहुत मेहनत कर रहे हो, अपना एक एक तरीके से जितना जो गाइड किया जाता है उस हिसाब से आप मेहनत कर रहे हो, लेकिन वो मेहनत का रिकॉग्नाइजेशन जो होता है तब होता है जब आप exam क्वालिफाई करते हो। और exam क्वालिफाई करने के लिए आपको कुछ एक्स्ट्रा चीजें करनी पड़ती हैं जो टॉपर्स भी करते हैं इंटेंशनली या अनइंटेंशनली। तो मैं आपको यह बताना चाहता हूं कि वो जो कुछ ऐसी एक्स्ट्रा चीजें चीजें जो हैं जिसके ऊपर आज मैं फोकस करूंगा, वो आप तीन चार चीजें करना शुरू कर दीजिए। आखिर ये जो आपका 10-12 दिन रह चुका है उसमें आपको डेफिनेटली आपको स्कोर बूस्ट करने में हेल्प मिलेगा। And let's begin with this whole video. देखिए, जो आपका exam है वो है 14 नवंबर को, we all know. और ये 14 नवंबर को exam जब क्वालिफाई करेंगे तभी जाके एसएसबी का आपको दर्शन करने को मिलेगा, राइट। सो अभी तो आपका टारगेट सीडीएस को क्वालिफाई करना है रिटन। यहां पर भी बहुत सारे बच्चे फंस जाते हैं, कोई एक नंबर से फंस जाता है, कोई पॉइंट पॉइंटों से फंस जाता है रिटन क्वालिफाई करने में। क्या उसने पढ़ाई नहीं की होती? नहीं, ऐसा कुछ नहीं है, उसने पढ़ा होता है, ठीक है। The only thing is कि कुछ दो चार चीजें होती हैं जो स्टूडेंट कहीं ना कहीं इग्नोर कर देता है, कहीं ना कहीं वो नहीं समझ पाता उसकी इंपॉर्टेंस क्या है। सबसे पहली चीज, ये आपके जो 10-12 दिन है ना, इसमें क्या है, इसमें बहुत ज्यादा पढ़ना पड़ेगा, वो मैं यहां पे रिकमेंड नहीं करूंगा, ठीक है। इसमें क्या करना पड़ेगा वो मैं बताता हूं आपको। सबसे पहले देखो, सबसे पहले आपको क्या करना पड़ेगा, आपका जो भी स्टडी टेबल है, जहां पर भी आप पढ़ाई कर रहे हो इतने टाइम से, वो स्टडी टेबल के अंदर जो भी फालतू चीजें है ना, फालतू चीजें मतलब आ, कोई आपका नोट्स है, नोट्स मतलब कोई किसी टाइम पे नोट्स बनाए थे वो आपका पड़ा हुआ है, आप उसको पढ़ नहीं रहे। आपकी किताबें हैं जो किताबें आपने कभी देखी तक नहीं है, आपकी वो चीजें नॉवल है, कोई फालतू चीजें जो आपके exam से रिलेटेड नहीं है, उसको क्या कर दो, क्लियर कर दो, ठीक है। उसको क्या कर दो, क्लियर द क्लटर, ठीक है। सो ये जो चीज होगी ना, ये आपका क्या बूस्ट करेगी, आपका मोराल बूस्ट करेगी आपके दिमाग में। जैसे कोई इंसान होता है ना, वो बहुत ही, कुछ ऐसे लोग होते हैं जो व्यवस्थित होते हैं, व्यवस्थित मतलब बहुत ही सिस्टमैटिक होते हैं, बहुत सिस्टम से चलते हैं। तो उनका वो जो वो जो पॉइंट है कि वो सिस्टमैटिक कैसे होते हैं, उनका दिमाग भी सिस्टमैटिक होता है। जब आप अपने जो फालतू चीजें हैं जो सीडीएस के exam से रिलेटेड नहीं है उसको साइड कर दोगे। जैसे आप मान लीजिए सीएपीएफ की भी तैयारी कर रहे हैं, एफकैट की भी तैयारी कर रहे हैं, सामने किताबें पढ़ी है एफकैट, सीएपीएफ ऑल्सो, सब साइड कर दो for next 10 to 12 days, understand. So clear कर दो क्लटर। जब सामने जब सामने ये सब चीजें साइड ट्रैक होती हुई दिखेंगी, सफाई दिखेगी, दिमाग भी आपका एकदम सिस्टमैटिक होना शुरू हो जाएगा, अंडरस्टैंड। पहला स्टेप तो आपने ऐसा करना है। दूसरा स्टेप क्या करना है, देखिए, दूसरा स्टेप है जिसमें स्टूडेंट जो है जनरली ये सोचता है कि इसमें टाइम लगेगा तो क्या करेंगे यार, ये सब करके रिवीजन करते हैं फटाफट, यार जो पढ़ा है वही करते हैं, वही करते हैं, है ना। बट ये काम जो है बहुत करेगा प्रायोरिटी लिस्ट बनाना, अपनी प्रायोरिटी लिस्टिंग करना, प्रायोरिटी लिस्ट करना, बनाना। इसमें क्या है, इसमें थोड़ा सा टाइम लगेगा और ये थोड़ा सा टाइम हेल्पफुल रहेगा। आपने क्या करना है, जैसे आपका ना तीन पेपर्स हैं, आप अगर आईएमए की प्रिपरेशन कर रहे हैं, आपके पास तीन पेपर होंगे, जनरल इंग्लिश होगा आपका, मैथमेटिक्स होगा आपका, जनरल स्टडीज होगा, ठीक है। अब ये प्रायोरिटी लिस्टिंग किस एग्जाम में ज्यादा करना जायज होता है, किस, किस सब्जेक्ट्स में करना जायज है? एक तो है जनरल, जनरल स्टडीज के अंदर और दूसरा है मैथमेटिक्स के अंदर, ठीक है, मैथमेटिक्स और जनरल स्टडीज के अंदर। इंग्लिश के अंदर भी आप कर सकते हो, लेकिन इंग्लिश में ऑलमोस्ट सारे ही टॉपिक जो होते हैं वो कुछ ना कुछ उनका वेटेज होता ही है, तो उसमें प्रायोरिटी लिस्टिंग करने का कोई बैठता नहीं है तो, लेकिन करना चाहते हो तो आप कर सकते हो, नो प्रॉब्लम। जैसे जीएस है, अब जीएस में आप क्या करो, एक पेज ले लो, उस पीस ऑफ पेपर के अंदर what best you are going to do is writing down GS. GS के अंदर कितने सब्जेक्ट्स हैं, कितने सब्जेक्ट्स हैं एंड उन उस सब्जेक्ट्स को आप कैसे अप्रोच करोगे इन नेक्स्ट टेन डेज के अंदर। जैसे फॉर एग्जांपल जीएस के अंदर आ, आपका है हिस्ट्री, आपके पास दस दिन है, आप क्या करोगे, आप यही सोचोगे कि यार मैं हिस्ट्री पढ़ लेता हूं, लेकिन हिस्ट्री का मैं अपना मेजरली जो है 1847 से लेके 1857 से लेके 1947 तक का मैं अपना प्रायोरिटी रखूंगा। समझ आ रहा है कि नहीं? इस हिसाब से आप फॉर एग्जांपल पॉलिटी की बात कर लेते हैं। पॉलिटी में आप क्या करोगे, पॉलिटी के जो मेजर चैप्टर्स हैं वो चैप्टर्स जो पूरी इंटायर पॉलिटी से इंटरलिंक्ड होते हैं, पार्लियामेंट हो गया, supreme court, high court, president, governor, central government, central government, state government, state legislature, right, panchayat, और ये 10-12 चैप्टर्स हैं जो आपकी पूरी पॉलिटी में जितने भी एग्जाम्स होते हैं, मैं सिर्फ सीडीएस की बात नहीं कर रहा, जितने भी एग्जाम्स होते हैं, पॉलिटी अगर आपने लक्ष्मीकांत पढ़ी है बहुत बढ़िया, बहुत अच्छी चीज है, लेकिन आपने कोई भी नोट्स भी पढ़े हैं, कोई भी बात, कोई दिक्कत नहीं है, आप ये 10-12 चैप्टर्स कर लेंगे ना, जैसे मैंने अभी तो 10-12 चैप्टर्स गिनवा भी दिए आपको कि ये 12 चैप्टर्स कर लेंगे, आपका पॉलिटी में मेजरली जो सवाल आते हैं वो यहीं से आते हैं, तो आपकी वो प्रायोरिटी लिस्टिंग हो जाएगी। आपके पास साइंस होगी, साइंस भी इसमें आती है, लेकिन कोई स्टूडेंट है जो जिस जो घबरा रहा है यार कि वो केमिस्ट्री में मैं क्या करूंगा यार, फिजिक्स में मेरे को इतना अच्छा नहीं आता, ठीक है, तो एटलीस्ट बायो पढ़ लो, या बायो आपकी कमजोर है, बायो नहीं पढ़ी है तो फिजिक्स केमिस्ट्री देख लो। मतलब मेरे कहने का मतलब है कि मैं आपको स्पेसिफाई नहीं कर सकता यहां पे कि प्रायोरिटी आपके लिए कौन सी होनी चाहिए। मैं आपको डेमोन्स्ट्रेट कर रहा हूं कि आप इंडिविजुअल सेंट्रिक प्रायोरिटी क्या हो सकती है। जैसे मैं हमेशा I was not good in this biology, तो मैं फिजिक्स केमिस्ट्री बहुत तरीके से कर लेता है। आप शायद बायो में अच्छे होंगे तो फिजिक्स केमिस्ट्री कम कर रहे होंगे, तो जिसमें आप अच्छे हैं उसकी प्रायोरिटी पहले कर लो, ताकि वो आपका सब्जेक्ट पकड़ के रखो आप उसको, वो उधर से सवाल कम नहीं होने चाहिए। यहाँ पे प्रायोरिटी लिस्टिंग हो गया। वही मैथमेटिक्स के टॉपिक्स है यार, 10 दिन है मेरे पास, 10 दिन के अंदर मैं पहले 5 दिन के अंदर कितने टॉपिक्स देखने वाला हूं अपने मैथमेटिक्स के, और नेक्स्ट जो जितने भी दिन है उसके अंदर कितने मैं टॉपिक्स देखने, देखने वाला हूं, राइट। तो इससे क्या हो जाता है, इससे आपकी क्लैरिटी जो होती है ना कि ये ये टॉपिक मैंने ये ये सब्जेक्ट पढ़ा है और इसमें मैंने ये प्रायोरिटी बना ली है, क्यों? क्योंकि उसमें से ज्यादा सवाल आते हैं, अंडरस्टैंड। तो इससे अब जैसे ज्योग्राफी है, ज्योग्राफी की इंडियन ज्योग्राफी एनसीईआरटी देख लो, उसमें अगर आप मानसून के चैप्टर को छोड़ देते हो या आपने पढ़ा होगा बट अब दोबारा जो है आप पढ़ने की कोशिश करोगे तो ज्यादा टाइम मत लगाओ। बाकी चैप्टर्स जो है वो 4-5 चैप्टर्स है, सॉइल हो गया अपना, वेजिटेशन हो गया अपना, इंडियन फिजियोग्राफी हो गया, और चौथा जो है, चौथा चैप्टर भी it is related to somewhere जो इंडियन ज्योग्राफी के अंदर होगा, तो वो चैप्टर्स आप कर लो। मॉनसून मत करो, मॉनसून टेक्निकल है, टाइम कंज्यूमिंग है, कम सवाल आते हैं सीडीएस के अंदर, राइट। तो उस हिसाब से अगर आप चलोगे, उस हिसाब से आप देखोगे तो you will definitely going to have a clarity कि मेरी प्रायोरिटी सबसे पहले ये है, मैं इसको खत्म करूंगा, फिर ये है इसको खत्म करूंगा, फिर ये टाइम बचा तो इसको खत्म करूंगा, अंडरस्टैंड। तो ये आपको क्लियर हो गया, प्रायोरिटी लिस्टिंग करनी है। अब इसके अलावा मैं आपको बताना चाहता हूं कि अब आगे क्या करना है, है ना। चलो ठीक है, अब आपने आगे क्या करना है, आगे आपने क्या करना है, अल्टीमेटली रिवीजन, है ना, रिवीजन। अब आप बोल रहे हो कि यार रिवीजन तो मैं अभी भी कर रहा हूं लेकिन कॉन्फिडेंस नहीं आ रहा है ना, मुश्किल हो रही है, और मैं फैक्ट्स फिगर्स तो भूल ही जा रहा हूं, तो मैं आखिर के दिन में क्यों नहीं कर लूं, एग्जाम से एक दिन पहले क्यों ना कर लूं। एक चीज मैं आपको बताता हूं, बहुत क्लियर चीज है, ये मेरे साथ भी होती थी जब मैं एग्जाम की तैयारी करता था, कि मेरे को भी ये दिमाग में आता था कि ये फैक्ट्स फिगर्स मैं अभी रट्टा मार रहा हूं या अभी पढ़ रहा हूं, अभी याद रहेगा, एक दिन दो दिन तक रहेगा, उसके बाद तो भूल जाऊंगा, है ना। बट ट्रस्ट मी, अगर आप अभी इसको याद रखने की कोशिश करोगे ना, तभी एग्जाम से पहले एक बार नजर फेरोगे, फेरोगे और वो दिमाग में आपके चढ़ जाएगा, वो तब होगा। आपको एग्जाम तक की प्रिपरेशन तक के लिए ही तैयार रखना है अपने आप को, बट उस तक के लिए आपको तैयार रखने के लिए आपको आज हर दिन अपना 100% देना है। समझ आ गया? It is not a test of your knowledge only. CDS exam competitive exam है, यहां पे कोई ऐसा नहीं है जो स्टूडेंट जो आराम से क्वालिफाई कर लेता है, जो उठा और उसने पेपर दे दिया। वो स्टूडेंट क्वालिफाई करते हैं जो मेहनत करते हैं, और वो स्टूडेंट क्वालिफाई करते हैं जिन्होंने अपने इलेवन ट्वेल्थ में भी सीडीएस की प्रिपरेशन कर रखी होती है, तब वो क्वालिफाई करते हैं। सॉरी, ग्रेजुएशन में भी सीडीएस की प्रिपरेशन कर रखी होती है, तब वो क्वालिफाई करते हैं फर्स्ट अटेम्प्ट में।
तो ये कॉम्पिटेटिव एग्जाम है। तो यहाँ पे आपने हर दिन, अब देखो 10 दिन रह गए, 10 दिन के अंदर हर दिन आपने इस तरीके से पढ़ाई करनी है कि ये मेरा नेक्स्ट डे मेरा एग्जाम है। इस तरीके से फैक्ट्स याद रखने हैं कि नेक्स्ट डे मेरा एग्जाम है। इस तरीके से कॉन्सेप्ट याद रखने हैं कि नेक्स्ट डे मेरा एग्जाम है। तभी आपको वो जो आखिर का एक दिन होगा या दो दिन होंगे जब आप फटाफट एक किताब को पढ़ रहे होंगे, फटाफट रिवाइज कर रहे होंगे, तो वो एकदम से आपको एग्जाम डे के वाले दिन आ जाएगा याद। यही प्रोसेस होता है, इसी तरीके से स्टूडेंट्स सक्सेस मिलती है। तो रिवीजन के अंदर ये मत सोचो कि नहीं मैं कम करता हूं, ज्यादा, ज्यादा करने से भूल तो जा रहा हूं, मैं क्या करता हूं पिछले दिन सब कुछ याद रख लूंगा, नहीं होगा। पिछले दिन तभी याद कर पाओगे जब उससे पहले आपने प्रॉपरली उसको पढ़ाई किया होगा। अंडरस्टैंड? सो ये रिवीजन आपको कॉन्सेप्ट समझ आ गया। ओके, नाउ नेक्स्ट इज जो मैं आपको बताना चाहता हूं, that is previous year questions. Previous year question मैं अभी भी आपको स्टूडेंट्स को सजेस्ट करता हूं। क्यों सजेस्ट करता हूं? देखो, सो ये क्या हो गए, previous year questions. Previous year questions मैं स्टूडेंट को अभी सजेस्ट इसीलिए करता हूं क्योंकि देखो, चाहे आप कितने भी मॉक सेशन, मॉक टेस्ट दे दो, चाहे कोई भी टेस्ट सीरीज लगा लो, लेकिन जो यूपीएससी का जो क्वेश्चन को फ्रेम करने का जो तरीका होता है वो तरीका कोई कॉपी नहीं कर सकता, वो यूपीएससी का ही रहता है। तो मैं आपको ये सजेस्ट करूंगा, और ये ना बहुत ज्यादा इफेक्ट कर सकती है। ये सवाल आपके जो आपको आते भी नहीं होंगे ना, लेकिन फिर भी आप एक, एक आइडिया लगा पाओगे, यार ऐसा ऐसा स्टेटमेंट का फ्रेमिंग जो है ये मैंने पिछले पीवाईक्यू में पढ़ा था और वहां पे इस तरीके से आंसर दे रखा था, और इसी हिसाब से आप वहां पे टिक लगाओगे और वो सही होगा। ये होता है, ये होता है। यहीं पे स्टूडेंट गलतियां करते हैं, यहीं पे कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को सिर्फ वो देखते हैं कि इधर से मैं नॉलेज ले लेता हूं, अरे यार यहां पे नॉलेज मिल रही है, कुछ फैक्ट्स फिगर्स पता चल रहे हैं, मैं नॉलेज ले लेता हूं। देखो वो नॉलेज तो एक कॉम्प्लीमेंट्री हिस्सा है, प्राइमरी जो गोल होगा ना आपका, primary goal understanding, understanding of question framing, कि यार इस एग्जामिनर ने कैसे नॉट लगा के क्वेश्चन को गलत करवा दिया, कैसे उसने ऑल लगा के क्वेश्चन को गलत करवा दिया। आप समझ रहे हो क्या कह रहा हूं मैं? तो इसमें समझने की कोशिश करो कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस अब जो पढ़ने हैं ना अपने, मैं आपको सजेस्ट कर रहा हूं एटलीस्ट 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 जो आपका फाइव पीवाईक्यूज हैं, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स हैं, उनको आप डेली डेली आप उनको देखो, उनको अंडरस्टैंड करो कि ये सवाल यहां से कैसे पूछा गया, इस तरीके से कैसे इसमें आ, इसमें क्वेश्चनिंग की गई, स्टेटमेंट कैसे लिखा गया, ऑप्शन कैसे डिजाइन किए, और उसकी वजह से एक स्टूडेंट जो है वो परेशान हो गया। समझ रहे समझ रहे हो? And it would hardly take, ये जो ये जो प्रोसेस है ना, ये जो प्रोसेस है कि पांच पीवाईक्यूज को आपने सॉल्व करना है और इसको अंडरस्टैंड करना है, this would hardly take one hour of your one hour. ये तब करना जब ये पूरा जब रिवीजन कर रहे हो ना, कि पांच छह घंटे आप रिवीजन कर रहे हो, उससे ज्यादा भी कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, ज्यादा पढ़ने में आपके चांसेस ही ब्राइट होंगे और दस दिन ही बचे हैं, है ना। तो उस सिचुएशन में आपके जो पांच पीवाईक्यूज हैं, पेपर्स हैं, वो तब कीजिए जब आप एग्जॉस्ट हो चुके हो, एग्जॉस्ट हो चुके हो पेपर्स से, रिवीजन कर करके कर करके एग्जॉस्ट हुए, तब इसको एज अ रिफ्रेशमेंट के तौर पे लो, तो आपका इस तरीके से अंडरस्टैंडिंग और बढ़ेगा। अंडरस्टैंड? सो ये समझ आ गया, ये आपका प्रीवियस ईयर क्वेश्चन का एनालिसिस जो आपको जरूरत है करने की। एंड जो लास्ट चीज है जो मैं बताना चाहता हूं आपको कि लास्ट चीज है आपकी थ्री रीडिंग, तीन रीडिंग आपने करनी है। किसकी तीन रीडिंग करनी है? देखो वेरी क्लियर, सिंपल। आपने अब अगर आप मॉक टेस्ट दे रहे हो, वैसे तो आपको मॉक टेस्ट नहीं देने चाहिए, आप मॉक टेस्ट को साइड में रख दो और अपने दिमाग से बोलो कि अब मुझे मॉक टेस्ट की जगह रियल पेपर देना है। रियल पेपर कौन सा? प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर। इसको मैं एज अ डेली मैं इस प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स को सॉल्व करूंगा। समझ आ गया? सो, जब आप सॉल्व करोगे इनको तो थ्री रीडिंग फॉर्मूला यूज करो। जैसे फॉर एग्जाम्पल, जैसे पेपर पढ़ा है ना, एक दो पेजेस सामने आ गए, उसका एक पेज देख लिया, देखा कि कौन कौन से सवाल आ रहे हैं, ओके ये सवाल आता है, फटाफट फैक्ट फिगर वाला कोई सवाल है आता है आता है, नहीं तो नहीं करोगे। तो उसमें जो सवाल आ रहे हैं उसको फटाफट अपनी जो आपकी ओ एम आर शीट है, ओ एम आर शीट है, वहां पे वो कर दो, फिल कर दो, ठीक है। दूसरा कोई सवाल आ रहा है उसको फिल कर दो, तीसरा कोई सवाल आ रहा है फिल कर दो, साथ ही साथ फिल करते जाओ। फर्स्ट रीडिंग में वो सवाल जो आपके हंड्रेड परसेंट सही है, ठीक है। सेकंड रीडिंग में दोबारा से क्वेश्चन पेपर देखो, वहां पे आपने इस तरीके से ये लगाया होगा। अगर आपको मान लीजिए कोई ऐसा सवाल है जो बिल्कुल भी, बिल्कुल भी जिसका आइडिया ही नहीं है, नहीं होना चाहिए, उसको क्या करो, उसको या तो ब्लैंक छोड़ दो, वहां पे ये मत करो, या फिर उसको डबल क्वेश्चन मार्क कर दो। समझ आ गया? तो उसके बाद क्या करोगे, जब सेकंड रीडिंग करोगे, सेकंड रीडिंग में ये वाले क्वेश्चन मार्क को आपने अटेम्प्ट करना है। और फिर थर्ड रीडिंग के अंदर ये वाले, अगर थर्ड रीडिंग में अगर आपको लगता है कि हाँ यार मेरे को अटेम्प्ट करने की और जरूरत है, तब आप इस अप्रोच को फॉलो करोगे। समझ आ गया? सो, ये जो थ्री रीडिंग फॉर्मूला होता है, ये थ्री रीडिंग फॉर्मूला बहुत काम का होता है और आपके जो पांच से सब, छह सवाल होते हैं जो गलत हो जाते हैं अक्सर, और कई बार ऐसा होता है कि हमें याद होता है लेकिन आ, हमने पढ़ा होता है बट याद नहीं आता, ये सब दिक्कतों का सोल्यूशन थ्री रीडिंग फॉर्मूला है। आपका जितना टाइम बढ़ता जाता है ना सवाल को लेके, उतना आ, दिमाग जो है और काम करना शुरू कर देता है और उतना रिकॉलिंग कैपेसिटी आपकी बढ़ जाती है। जब आप इस चीज को फॉलो करोगे you will definitely going to see ये पाँच से छह नंबर, छह सवालों का आपका गेन हो रहा है और यहीं से टॉपर क्वालिफाई करते हैं, यहीं से टॉपर टॉपर बनता है। एक हम उस टॉपर की बात नहीं कर रहे जो सुपर इंटेलिजेंट है, वो एक बार भी पढ़ेगा उसका काम बन जाएगा, लेकिन यहाँ पे हम लोग एवरेज जो मेजोरिटी ऑफ जनता है वो ये चीज फॉलो करो, you will see the difference, understand. So ultimately, ultimately एक चीज जो मैं आपको बता देता हूं जिससे, अ, सिर्फ सीडीएस क्वालिफाई नहीं होगा, जिससे आप एसएसबी भी क्वालिफाई करोगे एक जब, और जब जेंटलमैन कैडेट बनोगे तब भी आप टॉप करोगे, उसके बाद आप, अ, जब फील्ड पोस्टिंग होगी, फील्ड में जाओगे तब भी टॉप करोगे। एंड that is, अगर आज से फॉलो करोगे तो चेंजेस देखने को मिलेंगे। That is the ultimate meditation, ultimate thing meditation. आ, अब जो दस दिन है ना, इसमें तो आपको ज्यादा टाइम देना चाहिए। मतलब पहले अगर आप दस मिनट दे रहे थे, अब पंद्रह मिनट दो दो या बीस मिनट दो, बीस मिनट दो, एटलीस्ट बीस मिनट दो। ये वेस्ट नहीं है, ये एक ऐसी चीज है जो आपको जो चीज कर रहे हो ना उसको और बढ़ाने की कोशिश करेगी। समझ आ गया? सो मेडिटेशन जो मैं आपको लास्ट चीज बताने की कोशिश बता रहा हूं, इसका इंपॉर्टेंस क्या है and everything is related to this, understand. So अगर हम लोग पूरे के पूरे इस, अ, इस, इस आज के लेक्चर को एक सम अप करने की कोशिश करें तो मैंने आपको ये चीज बताई है जो आप अगर एग्री करते हो then definitely you should, uh, start following it and, uh, comment भी कर दीजिएगा। सबसे पहले जितना भी फालतू क्लटर है, ठीक है, सबसे पहले clearing the clutter, clearing the clutter, ठीक है। उसके बाद ओके, सो हम लोग व्हाइट से ही लिखते हैं क्योंकि इधर से काम नहीं बन रहा। दूसरा काम आपने क्या करना है, second thing is you have to make the priority listing, priority list करना शुरू कर दो। कितना टाइम लगेगा? हार्डली दो घंटे फॉर नेक्स्ट टेन डेज। तीसरा आपने क्या करना है, third thing is that you have to revision, revise thing. और मैंने इसके अंदर बता दिया कि क्या आपको फील होगा, लेकिन उससे हमें डरना नहीं है। और चौथा हमने बात किया प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस, लास्ट पांच papers at least. These are not source, source of knowledge, these are, मैंने बताया अंडरस्टैंडिंग द क्वेश्चन फ्रेमिंग, ठीक है। एंड लास्ट जो फिफ्थ है that is three reading formula.
ओके, ये समझ गए। और अल्टीमेटली इन सभी का जो फोर फादर है दैट इज डूइंग मेडिटेशन, ठीक है। So this would change your, uh, whole, uh, approach of, uh, uh, towards CDS examination. Trust me, SSB ना, जब आप CDS qualify भी करेंगे उसके बाद SSB जाएंगे तो SSB is also a type of a meditation only. वहां पर भी आपसे यही पूछा जाएगा, आपसे यही जानने की कोशिश करेंगे कि आप हो कौन, और हो कौन वाला जो इंट्रोडक्टरी पार्ट होता है जानने की कोशिश आप इसी के द्वारा कर सकते हो। तो ये भी मेरे को अंडरस्टैंडिंग तब हुई थी जब मैंने medi-, uh, uh, you know, I used to give the SSBs also and I got recommended only because when I started this thing, है ना, कि मेरे को ये रियलाइजेशन हुआ मेडिटेशन के थ्रू कि हाँ यार, मतलब, अ, अ, बहुत सारी चीजें मुश्किल नहीं है, बस, अ, इजी है सारी चीजें करना, लेकिन उसको कंसिस्टेंटली करना बहुत मुश्किल है। इसीलिए कंसिस्टेंसी, अ, जो आई मेरे लाइफ के अंदर वो मेडिटेशन से आई है ना, तो इसीलिए, राइट। तो, अ, this is all for today's lecture. I hope you like this lecture. अगर अच्छा लगा हो प्लीज शेयर और सब्सक्राइब कीजिए इस चैनल को, uh, which would motivate me also to work harder for your success, है ना। तो चलो, थैंक यू, जय हिंद।